दिडिये में की बैठक में सरकार ने कुछ फैसले लिए उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि दिल्ली में सेटरडे और संडे को यानि वीकेंड्स पर अब कर्फ्यू रहेगा तो लोगों से अपील है कि कर्फ्यू के दौरान बाहर ना निकले बहुत जरूरी होने पर हॉस्प कर्फ्यू का पालन करें घर में रहें वर्क फ्रॉम होम करें या परिवार के साथ बैठें दूसरा केसिज ना बढ़ें इसलिए यह भी फैसला लिया गया कि जितने भी गौर्वर्मेंट ऑफिसेज हैं उनमें एसेंशन्शल सर्विस वाले ऑफिसेज को छोड़ कर सब को अ प्राम होम मोड पे रहेंगे या ओनलाइन मोड पे रहेंगे प्राइवेट ऑफिसेज को 50% अलाव किया जाएगा वो 50% कैपसिटी ऑफलाइन रखें और 50% ऑनलाइन या वर्क फ्रॉम होम रखें एक और समस्य अभी पिछले दिनों में आ रही थी कि जो हमारे बस्टॉप् सोद्टे हैं थो जो बस डे हैं बस्तॉप्स होते चोट चोटे और जो मेट्रों के स्टेशण्स है वो सुपर सपीडर बनने का खत्रा आ रहा था क्योंकि आधी संख्या कर दी गई घैची कि और साथ-kapces में वह आधी क्रदी गई थी संख्या और उसकी वाजए से से मेट्र प्रोना ओमिक्रोन जो है वो सुपर स्प्रेड हो सकता है वहां से इसलिए इसको देखते हुए यह भी फैसला लिया गया कि बसें और मेट्रो पूरी कैपसिटी पे चलेंगी लेकिन एक भी वेक्ति को बिना मास्क के अंदर अलाव नहीं किया जाएगा तो अगर आप बस में जा रहे हैं या मेट्रो में जा रहे हैं तो बिना मास्क के आपको किसी भी कीमत पर अलाव नहीं किया जाएगा ना सिर्फ चढ़ना बलकि वहां यात्रा करना भी अलाव नहीं होगा लेकिन बस और मेट्रो अब फुल कैपसिटी पे चलेंगे यह भी डिसीजिन दिया गया एक बार फिरसे में कहूंगा कि घबराएं की घबराएं नहीं घबराने के जोड़तनी है मास्क को एक हतियार बनाए साथ-साथ बहुत ज़रूरी हो तभी घर से बाहर निकलें और जब निकलें तो अगर मेट्रो या ट्रेन से बस से जा रहे हैं तो उसमें भी धीहन रखें की मास्क लगा के चलेंगे लेकिन सेटरडे संडे पूरी तरह से कर्फ्यू रहेगा तो खाने से लेके और मेडिकल से लेके और पुलेस और इस तरह की जितनी वी चीजें है एसेंसिल सर्विस में एमर्जेंसी सर्विस में फूड आइटम सबजी और यह सब को नहीं रुखा जाएगा